नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मेष राशि का अप्रैल 2024 का संपूर्ण राशिफल। इस महीने में जो सूर्य ग्रहण है वो होने जा रहा है दिनांक 8 तारीख को। इसी प्रकार इस महीने की हिंदू वर्ष के जो नए जो दिन है दिनांक 9 तारीख को वो भी आने वाला है। उसी प्रकार इस महीने में जो बुध है वो वक्री भी होने जा रहा है, जो कि आपके राशि के लिए सबसे महत्वपूर्ण ग्रह माना जाता है। उसी प्रकार आपके राशि के व्यय भाव में मतलब मीन राशि में काफी ज्यादा जो ग्रह है वो आने वाले हैं और वहीं पर ग्रहण भी होने जा रहा है। तो इस सभी का जो प्रभाव है वो आपके राशि पर किस प्रकार से होगा, उसी प्रकार आपका जो सहजीवन होगा या फिर आपका जो स्वास्थ्य होगा, आपका जो भी करियर होगा, उसके बारे में सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी 12 राशियां हैं, इन सभी 12 राशियों के लिए अप्रैल 2024 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मेष राशि के बारे में। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि आपके राशि का जो स्वामी है मंगल, या फिर आपका जो स्वास्थ्य है शारीरिक या फिर मानसिक, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो स्वामी है मंगल, जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 24 तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। उसी प्रकार आपके राशि का सबसे महत्वपूर्ण ग्रह जो मैंने शुरुआत में कहा वो है बुध। हालांकि वो आपकी राशि के लिए अशुभ ग्रह है, लेकिन उसकी जो स्थिति है उस पर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि आपकी जो मानसिकता है या फिर आपका जो शारीरिक स्वास्थ्य है वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो बुध है वो आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है, दिनांक 2 तारीख के बाद वो वक्री होने वाला है और आपके व्यय भाव में जाने वाला है और 25 तारीख के बाद ये जो बुध है वो मार्गस्थ भी होने जा रहा है। तो ये जो दो ग्रह है मंगल और बुध, वो आपके राशि के लिए स्वास्थ्य के रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो इस महीने में आप मान के चलिए कि यह जो संपूर्ण महीना है उसमें काफी ज्यादा स्ट्रेस आप फील करोगे। हालांकि आपकी जो राशि है वो जल्दी जल्दी निर्णय ले लेती है और कभी कभार ज्यादा इन डेप्थ नहीं सोचती, लेकिन इस महीने में आपको इस पर ध्यान देना आवश्यक होगा। जो भी आपने अनुमान लगाए होंगे वो पूरे के पूरे गलत साबित होते हुए नजर आएंगे। तो इस वजह से पूरी तरह से तैयार रहना इस महीने में किसी को भी किसी भी प्रकार के आ, आ, जिसे हम कमिटमेंट प्रोमिसेस इस प्रकार की बातें बिल्कुल भी नहीं करना, विवादों में नहीं जाना। उसी प्रकार अगर आ, मतलब डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी बात है इस महीने में बिल्कुल भी नहीं करना, आप बुरी तरह से फंस सकते हो और उसका जो खामियाजा है वो भी आपको भुगतना पड़ सकता है। तो इस महीने में स्ट्रेस लेवल जो है वो काफी ज्यादा देखा जाएगा, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि आपका जो इनकम स्रोत है या फिर आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी किस प्रकार की होगी। जैसे कि आपके राशि का जो धनेश है शुक्र, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 25 तारीख के बाद ये आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। राशि का जो पंचमेश है रवि, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, 14 तारीख के बाद ये आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। जो अष्टमेश मंगल है वो लाभ भाव में है, 24 तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। और जो लाभेश है शनि, जो कि आपके लाभ भाव में ही भ्रमण कर रहा है। तो यहाँ पर ये जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो भी ठीक नहीं रहेगी, तो आपको इस पर, इसके बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा, क्योंकि आपके राशि का जो धनेश है शुक्र, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, तो इस महीने में आपके खर्चे वगैरह ज्यादा हो सकते हैं। उसी प्रकार अगर आपका बजट काफी टाइट है तो आपको लोन भी लेना पड़ सकता है। तो आपको फाइनेंशियल जो भी बातें हैं उस पर बहुत ही सटीकता से ध्यान देना होगा, क्योंकि जो आपकी जो राशि है वैसे भी देखा जाए तो स्पेंडिंग ज्यादा करती है, तो स्पेंडिंग पर थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो इस महीने में किसी भी प्रकार के शेयर से रिलेटेड कोई भी निर्णय नहीं लेना, जो भी सेफ साइड रहेगी उसी से चलना, कोई नई बात बिल्कुल भी नहीं करना, आप बुरी तरह से फंस सकते हो। इन चीजों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। हालांकि आपके जो नॉर्मल जो इनकम स्रोत है वो आते रहेंगे, लेकिन अगर आप कोई नया ट्राई आउट करते हो तो उसमें आप बुरी तरह से फंस सकते हो। तो ध्यान दीजिए, इस महीने में किसी भी प्रकार के रिस्क फाइनेंशियली बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आपका घर का जो माहौल है उसके बारे में कहा जाए तो घर का जो माहौल है वो नॉर्मल ठीक रहेगा, लेकिन थोड़ा सा आपको इसके ऊपर भी ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि जो ग्रहण है वो आपके व्यय भाव में होने जा रहा है, ध्यान रखिए। उसी प्रकार लव लाइफ के बारे में कहा जाए तो लव लाइफ जो है वो ठीक नहीं चलेगी आप में, और आप, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो वहां पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, ये तकरार काफी बढ़ भी सकती है। उस प्रकार जो सीधा सीधा असर है वो आपके रिलेशनशिप पर भी आ सकता है। जो गर्भवती महिला है मेष राशि की, उन्होंने भी खुद पर थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक है। हालांकि गुरु जो आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है, उसका जो उसकी जो पंचम दृष्टि है वो आपके पंचम भाव पर आ रही है, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा। छोटे मोटे प्रॉब्लम, छोटे मोटे कॉम्प्लिकेशंस आपको सेहत के बारे में आ सकते हैं। जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए जो महीना है वो नॉर्मल रहेगा, कोई बड़ी दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि आपका जो वैवाहिक सुख है वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो सप्तमेश है, आपके राशि के लिए वैवाहिक सुख के लिए सबसे महत्वपूर्ण ग्रह होता है शुक्र। शुक्र जो ग्रह है वो आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है। 25 तारीख के बाद ये आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो करीबन 25 तारीख तक का जो समय है या फिर संपूर्ण महीना आप कह सकते हो, इसमें आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, आप दोनों में मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह हो सकती है। नॉर्मली स्वास्थ्य से रिलेटेड प्रॉब्लम होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। अनवांटेड जो बातें हैं वो होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। अगर आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है किसी व्याधि से ऑलरेडी पीड़ित है तो उससे रिलेटेड ऐसे भी प्रॉब्लम आ सकती है जो कि आपके लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम लेके आएगी। तो इन चीजों पर ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। हालाँकि गुरु की जो सप्तम दृष्टि है वो आपके सप्तम भाव पर होगी, लेकिन आपको मतलब जो भी बातें हैं वो काफी एक्सट्रीम तौर पर नहीं जाएगी, लेकिन स्ट्रेस लेकर जरूर जाएगी। उसी प्रकार आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड अगर कहा जाए तो आपके राशि का जो दशमेश है शनि, कर्म जिसे हम कहते हैं, वो आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कोई बड़ी दिक्कत आपको देखने नहीं मिलेगी, जो कि काफी अच्छी बात है। मतलब फाइनेंशियली या फिर रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है वो इस महीने में ज्यादा देखे जाएंगे। तो लेकिन जो बातें हैं वो आपका करियर से रिलेटेड बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो संपूर्ण रूप, रूप से देखा जाए तो यह संपूर्ण महीना है, इसमें आप देख सकते हो कि व्यय भाव में बहुत सारे जो ग्रह है वो आ चुके हैं और व्यय जो भाव है वो अशुभ फलदायी होता होता है और यहीं पे ग्रहण भी होने जा रहा है। तो इस महीने में जो बातें हैं वो बहुत ही ज़्यादा आपको आ, सोच समझ कर आगे बढ़ना होगा, बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना होगा। मतलब जो भी सामने सामने होने वाली बातें उसी पर चलिए, आउट ऑफ the way जाके ज़रा भी कोई काम करते हो तो उसमें फंस जाओगे और उसके जो प्रॉब्लम है उसका जो खामियाजा है वो आपको आने वाले दो तीन महीने में भुगतना पड़ सकता है। इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। उसी प्रकार इस महीने के जो ग्रह योग है उसके बारे में कहा जाए तो शुक्र और नेपच्यून की युति आपके व्यय भाव में होने जा रही है। वहां पर आ, मतलब अगर आप किसी के रिलेशनशिप, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें और आप में एक मिसअंडरस्टैंडिंग इन दोनों में हो सकती है। इसी प्रकार मंगल और शनि की युति भी होने जा रही है आपके लाभ भाव में। तो यहाँ पर आ, जो थोड़े छोटे मोटे प्रॉब्लम आपको पैसे के रिलेटेड हो सकते हैं, उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है और आपके जो बड़े भाई बहन होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसी प्रकार रवि बुध की युति जो है वो ग्यारह तारीख के ग्यारह तारीख को आपके व्यय भाव में होने जा रहे हैं। अब यहाँ पर जो बुध है वो वक्री होने जा रहा है, तो आपकी जो मानसिकता है वो ठीक नहीं रहेगी, बहुत ज्यादा प्रेशर में आप रहोगे, तो ध्यान रखिए। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है वहां पर मिसअंडरस्टैंडिंग होगी। अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो और या, आ, मतलब इस महीने में अगर आप कोई रिस्क लेते हो तो आपकी जो रिस्क है वो आप ही के आप ही के लिए बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है। आपके जो अंदाज है वो काफी मायनों में चूकने की संभावना इस महीने में बहुत ही ज्यादा बनती है। उसी बारे मतलब आपकी जो राशि है बेसिकली वो कॉन्फिडेंस ज्यादा होता है इस राशि में, लेकिन कभी कभी कॉन्फिडेंस में चलते आप गलत निर्णय भी ले लेते हो, बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। इसी प्रकार दिनांक उन्नीस तारीख को मंगल मंगल का गुरु और राहु के गुरु और हर्षल के साथ लाभ योग होने जा रहा है। मंगल जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है और गुरु और हर्षल जो कि आपके राशि में भ्रमण कर रहे हैं, दोनों का लाभ योग होने जा रहा है। अब ये जो लाभ योग है वो शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ इन दोनों में आपको मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको कुछ अच्छी मदद भी मिल सकती है। इसी प्रकार बुध और शुक्र की युति भी होने जा रही है आपके व्यय भाव में। अब ये जो युति है आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगी।
आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य से रिलेटेड प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन इन दिनों में ज्यादा आ सकते हैं। इसी प्रकार जैसे मैंने कहा कि जो सूर्य ग्रहण है वो आपके व्यय भाव में होने जा रहा है दिनांक आठ तारीख को। हालांकि ये जो सूर्य ग्रहण है वो भारत में से दिखाई नहीं देगा, लेकिन इसके एस्ट्रोलॉजिकल जो परिणाम है वो आपको मिलेंगे इन दिनों में। मतलब जो बातें हैं वो अचानक कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है। आप अचानक देखिए पिछले करीबन छः सात महीने से या फिर एक आध साल से आपका जो समय है वो काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो जब भी हम अच्छा हमारा समय चलता है तो थोड़ा सा हम लेजी हो सकते, थोड़ा सा ढीले ढीलेपन हमने आ जाता है, जो अलर्टनेस है वो थोड़ा सा कम होता है। तो इसी के चलते आप किसी ट्रैप में फंस सकते हो और किसी दुविधा में फंस सकते हो, क्योंकि आपकी जो राशि है वो बहुत ज़्यादा इनडेप्थ सोचती नहीं, तो ईजीली और ट्रस्टवर्दी भी है, सामने वाले पर जल्दी से विश्वास कर दे कर देती है। तो इसी वजह से जो प्रॉब्लम है वो आपके लिए अराइज हो सकते हैं। आउट ऑफ द वे जाके बिल्कुल भी काम नहीं करना। ये जो बातें मैं फिर से दो, दोबारा ये कर रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ, इन पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि ग्रहण जो है वो आपके व्यय भाव में होने जा रहा है, जो कि डेंजरस साबित होता है। इसी प्रकार कोई भी बातें पैसों से लेकर रिलेशनशिप को लेकर आपको हेल्थ से लेकर कोई भी जो बातें हैं उस पर आउट ऑफ द वे जाके काम नहीं करना और उस पर मतलब उस वो जो बातें है उसको थोड़ा सा आप सीरियसली लेना आवश्यक है। उसी प्रकार इस महीने की जो पूर्णिमा है, है वो दिनांक 25 तारीख को है, हनुमान जयंती है, और श्री रामनवमी जो है वो दिनांक 17 तारीख को है। तो Brahmandsiddhi Astro परिवार की ओर से आप सभी को ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि आपके राशि के लिए ये जो महीना है वो इतना सही नहीं है। सिर्फ एक ही बात मैं कहना चाहूंगा कि आपको बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहना है। अगर आप अलर्ट रहते हो तो प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। कॉन्फिडेंस में जाके अगर कोई काम करते हो तो प्रॉब्लम आपको आने ही वाली है। तो दोस्तों ये था मेष राशि का अप्रैल 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपका राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।